असलाम अलेकुम जी कैसे आप सब लग उमीद करते हूं बिल्कुल ठीक ठाक होंगे खुश होंगे आज ही हम बनाने लगे हैं बहुत ही मज़ेदार दो किसम के स्नैक्स एक फिलिंग से बना के तियार करेंगे एक फ्राइड होगा और एक होंगे सैंविचिस बहुत ही आसान औ इतने मज़े के स्नैक्स है आप इसको टी टाइम में भी रख सकते हो इफतार आ रहा है उसमें भी बना के रख सकते हो बहुत ही आसान रेसिपी यह स्टार्ट करते हैं जी रेसिपी को हम ले लेंगे तकरीबन 5-6 ब्रेट के पीसे जितने भी आपको चाहिए उसके हम कर दें अच्छा नहीं लगता तो हम नीब तरीके से साइप को कर देंगे रिमूफ और उनको डाल देंगे चौपर के अंदर और फाइन चौप करके इसके ब्रेट क्रम्स प्रिपेर करके रख लेंगे जो स्नैक्स होते हैं इनों का सबसे बेस तरीका यह होता है कि प्रिपेर करके चौपके उनको पहले से रख लो उसके बाद स्नैक्स बनाने शायरे करने यह आचार इसको अच्छे तारा से बॉइल करके रख लिया कोई नमक और कुछ भी लगाया एक पाउचसी बोटिया थी बहुत मोटे चंक्स नहीं रखने शिमला के बारी चंक्स रखने है ठीक है ये जी अब इसके अंदर डाल देंगे हम मयोनीज में रेड सॉस वारी मयोनीज यूज कर रही थी अगर आपके पास ये नहीं है तो आपने टू टेबल स्पून्स लेनी है साधी मयोनीज साथ उसके अपने लेनी है एक टी स्पून कैचप और एक दो चुटकी के दरदरी कुटी वी जो लाल मिर्च होती है वो इसके अंदर डालोगी वो इसका सब्स्टिट्यूट है साथ ही इसके अंदर डाल देंगे बिल्कुल एक पिंच नमक का और हाफ टी स्पून दरदरी कुटी और मेन बात यह है कि हम एक फिलिंग के साथ दो स्नैक्स बना के तियार करेंगे एक फ्राइड और एक सेंविच ठीक है यह जी अब ब्रेड का पीस ले लेंगे और पानी के इंतर डिप करके अच्छी तरह से हमने ब्रेड को नी चोड़ लेना इसके बाद हम इसके इंदर डाल अच्छी तरह से आपने पानी इसको स्क्वीज कर देना है और उसके बाद आपने इसके इंदर फिलिंग डाल लिए ठीक है अब जी जबरदस हमारा बॉल बन के हो चुका है तियार इसको हम डाल देंगे ब्रेड क्रम्स के अंदर अच्छी तरह से ब्रेड क्रम्स इसके जुनाओंगी आपको मज़ा आजएगा खाके और में बात यह है कि इस तरह से बनाने से जो ब्रेड है ना ये घी एब्सॉब नहीं करती क्योंकि हमारी नीचे वाली ब्रेड जो है वो गीली है और उपर हमने ब्रेड क्रम्स लगाती है ब्रेड क्रम्स लगाने से फाइदा के ओपर ठीक है क्योंकि ब्रेड क्रम्स वाली कोई भी चीज जो होती है उसको तेज घी के अंदर कभी भी फ्राइ नहीं करते और इस तरह से हम इसके उपर ना साइड से घी डालेंगे जब तक यह सेट नहीं हो जाता इसको आपने छेड़ना नहीं है इस तरह से साइड से क कितना प्यारा कलर आ रहा है इसका बिल्कुल भी फटी नहीं है ब्रेड क्योंकि अमोमन इस तरह होता है ब्रेड के स्नैक्स जो होते हैं वो गी में टालने के बाद ना फट जाते हैं आपने सिर्फ और सिर्फ दिहान यह रखना है कि ब्रेड आपने बहुत जादा गीली नह पर कोट कर देना है कलर चेक करो और आगे क्रिस्प की आप आवास चुनो बस यह जी जबर दस हमारे स्नैक्स जो हैं हो चुके मन के तियार उपर से फुल क्रिस्पी और अंदर से फुल सॉफ बच्चे या बड़े दोनों को यह स्नैक्स बहुत जादा पसंद आएंगे इसक बच्चप या चीरी सॉस बहुत मज़ा आगा इसको खाने का यह जी अब जो फिलिंग है इसके साथ हम सैन्विच प्रपेर कर लेते हैं अच्छी भर के इसकंदर फिलिंग लेकाएंगे इस तरह से हमारे मज़दार सैन्विच बनके तियार हो जाएंगे इस फिलिंग के कि समोसे, कचोरी, पकोड़े, हर चीज की रेसिपी उसके अदर अप्लोड़ेड है यह थी जी आज की रेसिपी में उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी पसंद आइए तो मस् लाइक कर दें कुछ पूछना है तो पूछ ले चैनल को ज़रू सब्स्क्राइब थैंक्स पर वाच्छिं अलाहाफिज